अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to my channel. हमारे व्यूवर्स की फरमाइश पर जिन्होंने हमें मैसेज सेंड किया, अपने ड्रेस की कलर स्कीम बताई, उनकी चॉइस पर आज मैं Mehendi Model Makeup करने जा रही हूँ। ये हमारी मॉडल का ड्रेस है। बेस हम स्टार्ट करेंगे आज। इसमें हम वैसे तो नॉर्मल प्रोडक्ट्स यूज़ करेंगे, सिर्फ एक काशीज़ की लिक्विड फाउंडेशन ज़ीरो फाइव नंबर हम यूज़ करेंगे। ब्यूटी ब्लेंडर को थोड़ा लाइट सा वेट करके इनके फेस पर अच्छे से अप्लाई करें। कोई प्राइमर कोई चीज़ नहीं लगानी। उसके बाद सिंपल कॉम्पैक्ट पाउडर जो भी आपके घर में पड़ा हुआ है, आ, मैं भी नॉर्मल क्वालिटी का यूज़ कर रही हूँ, वो आप अच्छे से अप्लाई कर दें। उसके बाद मिस रोज़ का three D shiner, loose shiner जो है वो यूज़ कर रही हूँ और सिंपल हर घर में मिलने वाली ब्लश ऑन पैलेट से हम इनको ब्लश ऑन लगाएंगे। मेहंदी का मेकअप है, थोड़ा लाइट रखना है, इसलिए कंटूरिंग वगैरह की ज़रूरत नहीं है, बस हमने लाइट सा पिंक टच देना है। आईब्रो के लिए आपकी हर मेकअप किट में ब्लैक और ब्राउन कलर होता है, दोनों को मिक्स करके आप आईब्रो शेप दें और उसको नीट करने के लिए क्रिस्टाइन की आइवरी स्टिक को फ्लैट ब्रश से नीट करें। अगर ज़्यादा लग जाए तो उसको ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर लें। शाइनर मैं काशीज़ की शाइनिंग पैलेट जो है वो यूज़ कर रही हूँ और मिस रोज़ का हाइलाइटर मैं यूज़ कर रही हूँ। अच्छे से आप हाइलाइटर लगाएं और आई बॉल एरिया में बेबी पिंक कलर की मैंने सिंपल शेड अप्लाई की है। आज मैं आई मेकअप को थोड़ा सा और इजी करूँगी। सिंपल मार्कर लाइनर से आप लैश लाइन को डिफ़ाइन करें और आई मेकअप कंप्लीट करने से पहले जस्ट एक सिंगल शेड की बेस लगा के आप लैशेज़ लगा लें। लैशेज़ लगाने के बाद आप लाइनर भी लगा लें। इससे आपको एक डायरेक्शन मिल जाएगी कि आपने किस रेंज में रहते हुए आइज़ के कॉर्नर क्रिएट करने हैं और लैशेज़ की वजह से आपको हेल्प मिलेगी कि आपने कहाँ तक लाइनर लगाना है। हमारे बिगनर्स के लिए ये इशू होता है कि हमें लाइनर की नोक नहीं बनानी आती, तो ये इससे थोड़ा इजी रहेगा। अब थोड़ी सी डार्क पिंक कलर से आप इनकी क्रीज़ लाइन को थोड़ा इन्हेंस करें। अब सिंपल मैक का जो सीलर है उसके साथ मैं थ्री डी शिमर पाउडर लगा रही हूँ ग्रीन कलर में। फ्लफ़ी ब्रश से आप अच्छे से इनके अप्लाई कर लें और अगर लाइनर पर थोड़ा बहुत शेड गिर जाए तो आप लाइनर को अगेन नीट कर लें। लैशेज़ पे भी थोड़ा सा गिर गया था, इसलिए मैंने इसको लाइनर से कवर किया है। अब हम काशीज़ का आई ग्लोइंग शिमर लगाएंगे इनर कॉर्नर में ज़ीरो थ्री नंबर, और जो पिंक शेड हमने क्रीज लाइन के लिए यूज़ की थी उसी पिंक शेड को लगाकर उसके ऊपर हम थोड़ा सा थ्री डी डायमंड पाउडर लगाएंगे। काशीज़ का जेल वाइट लाइनर हमने अप्लाई किया है और आज हमने विंग लाइनर लगाया है। अब इसको, इसके कॉर्नर्स को हम थोड़ा थोड़ा सा शेड देंगे, बहुत ज़्यादा शार्प लाइनर हमने नहीं देना, मेकअप हमारा सॉफ्ट है इसलिए। अब इनकी आई लैशेज़, लोअर लैशेज़ जो हैं वो बहुत ज़्यादा कम हैं, तो हमने मस्कारा इमेजेस का लगाया है, उसको लगाने की कोशिश की है, लेकिन उससे इनकी लैशेज़ ही नहीं है तो वॉल्यूम कैसे आएगा, इसलिए हम मार्कर लाइनर से थोड़ी थोड़ी सी इनकी लोअर लैश लाइन को इन्हेंस करेंगे, जिससे फील नहीं होगा कि इनकी लैशेज़ कम हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हम बॉटम लैशेज़ लगाएं। ये मेहंदी का मेकअप है तो बॉटम आई लैशेज़ की ज़रूरत नहीं है। और ये मैंने हुदा ब्यूटी के ग्लिटर लिप ब्लॉक्स लिए हैं, इसे हम एज अ लिपस्टिक अप्लाई करेंगे।
अच्छे से लिपस्टिक अप्लाई करने के बाद थोड़ी देर तक ड्राई होने दें। ब्लश ऑन दोबारा नीट कर रही हूँ। लिप्स पर बहुत ज़्यादा शाइन आ रही है, इसलिए मैंने पिंक मैट लिपस्टिक यूज़ किया है। अब हम हेयर स्टाइलिंग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हमें एक कमेंट आया है कि शॉर्ट हेयर्स पर हेयर स्टाइलिंग करें। इनके बालों की लेंथ काफ़ी कम है, इतनी भी ज़्यादा नहीं है, लेकिन वॉल्यूम कम था। आ, हमने हैवी सी क्रम्पिंग की है इनकी। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह क्रम्पिंग करना भी मैं सिखाऊंगी। अब आप फ्रेंच नोट करेंगे, सिंपल और लाइट हैंड रखेंगे बिल्कुल, ताकि इसकी लुक थोड़ी फ्लफ़ी आए। और जहाँ पर हमारी आईब्रो ख़त्म होगी वहाँ तक हमने इसके स्टेप्स लेने हैं। उसके बाद हमने सिंपल टेल कर देनी है, फिर स्टेप्स लेना छोड़ देने हैं। फिर वहीं पर आप पिनअप करके इसको थोड़ा थोड़ा लूज़ कर लें। दूसरी साइड पे भी इसी तरह आपने कान के पास तक फ्रेंच को नहीं लेके जाना और थोड़े थोड़े से फ्रंट से बाल छोड़ देने हैं ताकि उनको हम लाइट से कर्ल्स दे सकें। अगर सारे हम अपनी फ्रेंच नोट में ले लेंगे तो वो अच्छी लुक नहीं आएगी। साथ साथ आप इसको लूज़ करते रहें ताकि हमारा हेयर स्टाइल जो है वो फ्लफ़ी हो। अब इसको दोनों जो हमारी टेल हैं उनको हम पीछे पिन से थोड़ा सिक्योर कर लेंगे। अब आगे जो हमने इनके बाल छोड़े थे, स्ट्रेटनर की मदद से हम इनको कर्ल्स करेंगे और आपस में इनको अटैच कर देंगे। हमने स्टार्ट से स्ट्रेट करना है, नीचे से उसको थोड़ा सा कर्ल देना है और फिर आपस में इनको अटैच कर देना है। ये आप देख सकते हैं हमने नॉर्मल नॉर्मल से सेक्शन लिए हैं और उनको नीचे से कर्ल्स करके आपस में एक दूसरे से मर्ज कर दिया है। दूसरी साइड पे भी सेम इसी तरीके से आप स्ट्रेटनर की मदद से करें और आपने इस पर कोई सीरम या कोई स्प्रे वगैरह नहीं करना, नेचुरल बाल आपने यूज़ करने हैं। और जब आप अपने कर्ल्स कर लें उसके बाद आप स्प्रे कर सकते हैं। दोनों साइड्स पे हमने इक्वली कर लिया। अब ये देखें हम extension यूज़ करेंगे। बालों की लेंथ कम है और हमारी जो कस्टमर है उसकी डिमांड है कि मुझे लॉन्ग हेयर विद कर्ल्स चाहिए। ये देखें आप, ये सबसे आसान तरीका है extension को लगाने का। जो हमने टेल दोनों साइड से सिक्योर की थी, उनको खोल के extension ऐड करके उसकी टेल को ऊपर लगाएं और ऊपर आप कोई सा भी फ्लावर या ऐसे बन बंच वगैरह कोई लगा सकती हैं पर्ल्स वाला। ये आप देख सकते हैं हमने बहुत ईजीएस्ट तरीके से सिक्योर किया है। अब थोड़े थोड़े से पीछे से भी आप बाल लें और उनको हमारे जो नेचुरल बाल हमने कर्ल्स किए उसमें मर्ज कर दें। और ये हम अपनी मॉडल को ज्वेलरी पहना रहे हैं और हेयर स्टाइल के बाद हम मांग टीका लगा रहे हैं। पिन की बैक साइड से इसको हमारी फ्रेंच नोट के अंदर करें और ये हमारी मॉडल की ओवरऑल लुक है।